Hello everyone, welcome to botany student. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे storage ऑफ mushroom के बारे में। जो हमारे पास mushroom है वो एक फ्रेश क्रॉप है, ठीक है। उसको हम जो है 24 आवर से ज़्यादा जो है फ्रेश नहीं रख सकते, क्योंकि उसकी जो लाइफ होती है वो काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट होती है, उसका डेलिकेट जो है नेचर होता है। अगर हमने उसको जो है कट कर लिया है तो हम उसको स्टोर करके नहीं रख सकते, लेकिन अगर जो है वो अपने ग्रोइंग जहाँ पे उसको ग्रो किया उसी रीजन में है, तो जब उसके फ्रूटिंग बॉडी जो है प्रिपेयर हो जाएंगी, यानी कि मैच्योर हो जाएंगी, उसके बाद जो हमारे पास mushroom है उसका टेक्सचर चेंज हो जाता है, अरोमा फ्लेवर सब कुछ चेंज हो जाता है, यानी कि वो ब्राउन जैसा कलर हो जाता है, तो हम उसको जो है वो स्टोर करके नहीं रख सकते। लेकिन हमारे पास कुछ मेथड जिससे हम उसको स्टोर कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आता है short term storage के बारे में। So mushroom can not be store more than 24 hour at room temperature और 1 two week in refrigerator atmosphere. उसको हम 24 आवर तक रूम टेम्परेचर में तो नहीं रख सकते, लेकिन रेफ्रिजरेटर में 1 से 2 वीक से ज़्यादा नहीं रख सकते। During storage there is a decline in total sugar, soluble protein and total phenol content. While जब हम उसको स्टोर करते हैं तो हमारे पास क्या होता है, sugar, soluble protein, total phenol content जो है वो चेंज हो जाता है, और जो पॉलीफिनॉल ऑक्सीडेज है वो एक्टिवेशन हो जाता है उसकी। Best way of storage of paddy straw mushroom is at sixty, sorry, 10 से 15 डिग्री सेल्सियस तक हम जो है पॉलीथीन बैग्स में जो है पैडी स्ट्रॉ mushroom को स्टोर कर सकते हैं। Pleurotus sazokazu could be kept into up to 3 month in a steep solution. हम जो है उसको स्टीप सॉल्यूशन में जो है हमारे पास पैडी स्ट्रॉ mushroom है उसको रख सकते हैं। स्टीप सॉल्यूशन क्या होगा हमारे पास, जब हम 5% salt, two percent, zero point two percent acetic acid, zero point one percent potassium metabisulphate लेंगे glass bottle without losing much of its organoleptic quality. उस तरह का जो है सब चीज़ें मिला के एक स्टीप सॉल्यूशन बनाएंगे, उसमें जो है हम प्लूरोटस सैजोकाजू को जो है 3 मंथ तक रख सकते हैं, अप टू 3 मंथ्स। ये था हमारे पास short term storage. अब शॉर्ट टर्म जिसको हमने स्टोर किया है तो हम उसको ट्रांसपोर्ट कैसे करेंगे, हमें जो है नेसेसरी है रेफ्रिजरेटरी वैन होना, ठीक है। ये था शॉर्ट टर्म। अब हम बात करते हैं लॉन्ग टर्म storage के बारे में। तो लॉन्ग टर्म storage में हम कैनिंग, उसको कैन में फिल कर सकते हैं। कैनिंग में फिल करने से पहले क्या करेंगे, mushroom लेंगे, वॉश करेंगे, कट करेंगे उसका स्टॉक क्लोज टू बटन। हम बटन mushroom के बारे में बात करें यहाँ पे। ब्लेंच करेंगे बॉइलिंग वाटर में having 0.2% citric acid for 3 to 4 minute. Boil करेंगे, उसमें जो है 2% ब्राइन डालेंगे, 2% शुगर डालेंगे, 0.3% जो सिट्रिक एसिड सॉल्यूशन जो है ऐड करेंगे। ये सब चीज़ें हमें ऐड करनी है अपने कैन में। उसके बाद हमारे पास finally steam is given at 15 L B pressure per square inch for 15 to 20 minute. हमें जो है स्टीम देनी है अपने कैन को, कूल करना है कैन को after sterilizing in cold running water to room temperature and kept at ambient temperature for 8 to 10 days to check any swell.
पहले उसको जो है हमें हॉट करना है, हॉट करने के बाद उसको इमीडिएटली जो है कोल्ड रनिंग वाटर में कूल करना है, ठीक है। और उसके बाद हमें उसको एट टू टेन डेज तक एम्बियंट जो है इम्बाइबेंट टेम्परेचर पे रखना है, ताकि हम चेक कर सकें उसमें स्वेलिंग, लीकेज और फिर उसको जो है कोई भी उसमें डिसऑर्डर तो नहीं है, और उसको लेबल करके हमें जो है वो रेडी हमारा can. Drying करके भी हम जो है लॉन्ग टर्म स्टोरेज कर सकते हैं अपने mushroom की। Drying, the main objective of drying is the removal of free water to such a level that biochemical and microbial activities checked are due to reduce water activities. Drying का मतलब कि हम जो है उसको ड्राई कर रहे हैं, ठीक है, फ्री वाटर को रिमूव कर रहे हैं उस लेवल तक कि कोई भी बायोकेमिकल या माइक्रोबियल एक्टिविटी उसमें नहीं हो सक रही है। Removal of water from substance by direct sublimation from frozen state to vapour state is called freeze drying. Frozen state से डायरेक्ट उसके वेपर बन जाएंगे, उसको हम बोलते हैं फ्रीज drying. उसको कहते हैं sun drying. Sun drying में हम जो है सन में ड्राई करते हैं, तो सबसे ज़्यादा जो टेक्निक हमारे कंट्री में यूज़ की जाती है वो sun drying है, क्योंकि हमारे पास फ्री सोर्स है एनर्जी का sun. So blanching and sulphiting are important treatment given before drying. Drying करने से पहले उसको ब्लैंचिंग और सल्फाइटिंग करेंगे। Pre drying soaked by blanching slice in potassium metabisulphite one percent, citric acid zero point two percent, sugar लेंगे six percent, salt three percent solution for sixteen hour follow by drying at sixty degree Celsius for eight hour yield best product with long shelf life. इस तरह से हम जो है उसको ड्राई करेंगे सिक्सटी डिग्री सेल्सियस तक एट आवर तक। सन ड्राई करके भी हम उसको सुखा करके भी हम जो है उसको स्टोर करके रख सकते हैं। उसके अलावा हमारे पास आता है pickling. हम अचार बना के, ठीक है, पहले mushroom लेंगे, उनको वॉश करेंगे और एक mushroom के जो है फोर फोर स्लाइस बनाएंगे। स्लाइस करने के स्लाइसिंग के बाद हम उसको ब्लैंचिंग करेंगे। ब्लैंचिंग कैसे करेंगे, फाइव से एट मिनट तक जो है टू परसेंट salt solution और सिट्रिक एसिड में डालेंगे, उसमें बहुत ज़्यादा साल्ट डाल देंगे, ठीक है। जब हम उसकी ब्लैंचिंग करेंगे उसको ओवरनाइट तक ऐसे छोड़ देंगे, जैसे हमारी मम्मियाँ करती हैं जब आम का अचार डालती हैं जनरली, तो उनको जो है आम को कट करने के बाद उनमें जो है बहुत सारा नमक लगा के यानी कि salt solution में उसको रख दिया जाता है ओवरनाइट। तो उसी तरह से हम इसमें करेंगे और जो वाटर होता है वो रिमूव हो जाता है, ठीक है। उसके बाद हम जो है उसमें एसिडिक एसिड, सोडियम बेंजोएट और स्पीसीज डालते हैं mushroom में और mushroom का पिकल बन जाता है। उसके अलावा हम salt solution में भी इसको रख सकते हैं। salt solution में रखने के लिए हम बहुत से तरह के जो हमारे पास केमिकल है जिनको हम mushroom में ऐड कर सकते हैं, तो जिससे कि उनकी अपेयरेंस जो भी चीज़ें हैं वो उनका टेक्सचर फ्लेवर जो चेंज नहीं होता, ठीक है, और वो काफ़ी समय तक स्टोर रहती है। बहुत सारी ऐसी चीज़ों के बारे में जैसे हमारे पास सॉल्ट हो गया, शुगर हो गई, acetic acid, vinegar, spices, essential oil, इनको डाल के हम जब salt solution बनाएंगे तो हमारा mushroom काफ़ी लॉन्ग टाइम तक जो है वो प्रिजर्व रहेगा। इसके अलावा अगर हम केमिकल प्रेसिपिटेट्स उसमें डालेंगे, सॉरी प्रिजर्वेटिव्स उसमें डालेंगे, तो जो उसकी न्यूट्रिशन क्वालिटी है, क्वालिटी वो वैसी ही रहेगी। सबसे ज़्यादा हम जो है पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड को यूज़ करते हैं। ये हमारे पास पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड को प्रिजर्व करने के लिए, ठीक है।
तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने देखा कि हम किस तरह से शॉर्ट और लॉन्ग मेथड से Mushroom को स्टोर करके रख सकते हैं। इसी के साथ हमारी वीडियो कंप्लीट होती है। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.